नमस्कार साथियों, वेदांत क्लासेज के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, हम वाक्य विचार टॉपिक के ऊपर अध्ययन कर रहे थे और उस पर हमारी एक क्लास हो चुकी है। अभी तक आपने वो क्लास नहीं देखी तो सबसे पहले तो आप क्लास को देखिए, क्योंकि किसी भी टॉपिक की जब शुरुआत होती है तो काफ़ी बेसिक जो चीज़ें होती है वो पहले ही बता दी जाती है। अब तो केवल ये बिल्कुल फ्लो में ये टॉपिक चल रहा है। तो आज हम चर्चा करेंगे, इसके भेद के ऊपर चर्चा करेंगे कि वाक्य के जो भेद है वो रचना या संरचना के आधार पर कौन से होते हैं, सरल, संयुक्त और मिश्र। इनके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। अगर ये कंप्लीट हो गया टाइम पे तो फिर हम अर्थ के आधार पर चर्चा कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जानते हैं रचना के आधार पर शब्द कौन कौन से होते हैं। रचना या संरचना के आधार पर तीन प्रकार के वाक्य होते हैं। उसमें से पहला वाक्य है सरल या साधारण वाक्य, जिसको हम सिंपल सेंटेंस कहते हैं। जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय होता है उसे सरल वाक्य कहते हैं। अब कुछ विद्यार्थी मेरे से पूछेंगे, सर ये उद्देश्य क्या होता है? अरे भाई, पिछली क्लास में स्पष्ट बताया है कि उद्देश्य किसे कहते हैं। कर्ता और कर्ता का विस्तार जो भी होता है तो हम क्या कहते हैं, उद्देश्य कहते हैं। और कर्ता और कर्ता का विस्तार या उद्देश्य के अलावा जो भी बच जाता है तो हम विधेय घटक के अंतर्गत लेके जाते हैं। इसके अलावा वाक्य का कर्ता उद्देश्य कहलाता है और क्रिया को हम विधेय घटक के अंतर्गत लेके जाते हैं। यदि वाक्य में कर्ता एक से अधिक हो और उनकी क्रिया एक ही होती है तो ऐसी स्थिति में उनका उद्देश्य एक ही होता है। विद्यार्थियों, अलग अलग उद्देश्य उनका नहीं माना जाएगा। जैसे अगर बात करें हम यहाँ राम पुस्तक पढ़ता है, राम यहाँ पर उद्देश्य घटक है, लेकिन पुस्तक पढ़ता है ये क्या है? ये है विद्यार्थियों, एक चेंज कर लेता हूँ, राइट। देखिए, राम पुस्तक पढ़ता है तो यहाँ राम क्या हो जाएगा, उद्देश्य घटक, और पढ़ता है क्या हो जाएगा, विधेय घटक हो जाएगा। विद्यार्थियों, राम, श्याम और कमल क्रिकेट खेल रहे हैं, तो खेल रहे हैं क्रिया, क्रिकेट क्या खेल रहे हैं, क्रिकेट कर्म, और राम करता है, श्याम करता है, कमल भी करता है, तो इन सभी कर्ताओं को एक साथ किसमें रखेंगे, इनको एक ही उद्देश्य मानेंगे। अगर एक क्रिया को संपन्न करने वाले बहुत सारे कर्ता होते हैं तो उन सभी कर्ताओं को एक ही उद्देश्य माना जाता है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे राम, श्याम और कमल सब क्या उद्देश्य घटक है, और क्रिकेट खेल रहा है विधेय घटक हो गया। राम पढ़ता है तो राम उद्देश्य घटक है, पढ़ता यहाँ पर विधेय घटक के अंतर्गत चल जाएगा। सुनीता बच्चों को पढ़ा रही है तो सुनीता किसमें आ जाएगा, उद्देश्य घटक, और बच्चे को पढ़ा रही है विधेय घटक। रमेश पैसे जमा कराने बैंक गया तो रमेश यहाँ पर उद्देश्य घटक है, बाकी जो भी बच गया विधेय घटक। सुरेश कल गाँव जाएगा तो सुरेश विद्यार्थी यहाँ पे उद्देश्य घटक है। राम पढ़ता है, पानी बरस रहा है, किसान खेती कर रहा है, भैंस तैर रही है, विश्व पुस्तक मेला कब आयोजित होगा, सीता और गीता पढ़ रही है, तो यहाँ सीता और गीता किसमें चल जाएगा, उद्देश्य में चला जाएगा। राम श्याम गीता और राम श्याम गीता सुरेश और मोहन विद्यालय जा रहे हैं, तो यहाँ तक क्योंकि सब विद्यालय जाने की क्रिया को कर रहे हैं विद्यार्थियों, तो इन सब का एक ही उद्देश्य घटक होगा, इनके आप प्रैक्टिस कर ले ढंग से, ठीक है। ये तो देखिए जो रचना या संरचना के आधार पे तीन प्रकार के वाक्य होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। सरल वाक्य तो को तो चलो हम आसानी से पहचान लेते हैं, लेकिन दिक्कत आती है संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य में। पढ़ने वालों को तो कोई दिक्कत नहीं आती, कोई सा टॉपिक आप पढ़ लें, ठीक है, लेकिन सामान्यतः जब विद्यार्थी नहीं पढ़ता है तो उसको दिक्कत आ जाती है। जिस वाक्य में दो या दो से अधिक सरल, जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल या मिश्र वाक्यों का मेल संयोजक अवयव के द्वारा इस प्रकार किया जाता है कि वे एक दूसरे पर आश्रित नहीं होते हैं, क्योंकि आश्रित होते तो फिर मिश्र वाक्य बन जाता, संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। या फिर इसकी एक परिभाषा और मिलती है, दोनों वाक्य समकक्ष होते हैं लेकिन एक दूसरे पर आश्रित नहीं होते। संयुक्त वाक्य में जो उपवाक्य रहते हैं उन्हें समानाधिकरण उपवाक्य भी कहा जाता है। या जैसे हमने समुच्चय बोधक अवयव के दो उपभेद किए थे, समानाधिकरण और वैधिकरण। समानाधिकरण अवयव से जो जुड़ते हैं वो संयुक्त वाक्य के अंतर्गत जाएंगे और वैधिकरण अवयव से जो जुड़ते हैं वो मिश्र वाक्य के अंतर्गत जाएंगे। जब हमने आपको अव्यय टॉपिक पढ़ाया था तो अव्यय टॉपिक के अंतर्गत इन सारी बातों के ऊपर हमने चर्चा कर ली थी। फिर भी हम कोशिश करेंगे यहाँ पे संयुक्त वाक्य में कौन कौन सी हमें अव्यय शब्द देखने को मिलते हैं। जैसे इसमें मिलता है विद्यार्थियों, एक तो और मिलता है, तथा मिलता है, पर, परंतु, किंतु, लेकिन, मगर, वरन, बल्कि, केवल, तो भी, इतने पर भी, ठीक है, तब भी, या या तो, यह भी नहीं, वह भी, वह अथवा, क्यों नहीं, न कि, किवा, चाहे चाहे, अतः, अतएव, इसलिए, सो, इस कारण, ये सब देखने को इसमें मिलते हैं, ठीक है। इस वाक्य में जिनमें दो या दो से अधिक साधारण वाक्य या दो या दो से अधिक प्रधान उपवाक्य या दो या दो से अधिक समानाधिकरण उपवाक्य किसी समुच्चय बोधक अवयव से जुड़े हुए हो उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। ये भी इसकी परिभाषा मिलती है। और ये संयुक्त जो समुच्चय बोधक अवयव जैसे और, तथा, एवं, या, अथवा, किंतु, परंतु, लेकिन, बल्कि, ये सारे जो भी लिखा है मैंने, इनसे जो जुड़े रहते हैं उसको क्या कहते हैं, संयुक्त वाक्य कहते हैं। जैसे कुछ उदाहरण दे रखे हैं, सुरेश बाजार गया और आम लेकर आया, तो ये संयुक्त वाक्य का उदाहरण है विद्यार्थियों, क्योंकि ये दो उपवाक्यों को जोड़ने का काम कर रहा है। सुरेश काम कर रहा है किंतु रमेश सो रहा है, तो किंतु आ गया पहचान के लिए। आप चाय लेंगे या आपके लिए खाना लगाऊं, क्या आ गया विद्यार्थियों, ये भी संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। बिजली चमक रही है और बादल गरज रहे हैं, तो और आ गया, इसलिए किसमें चल जाएगा, ये भी संयुक्त वाक्य का उदाहरण हो जाएगा।
ये जिन संयोजक से जुड़े रहते हैं उनके चार प्रकार होते हैं। अगर बात करें, एक तो समुच्चय बोधक होता है जिसकी पहचान और और तथा एवं होती है। इसके अलावा सोन आगे बढ़ गया और वह पीछे रह गया। शिक्षक बच्चों को शिक्षा देते एवं उनके आचरण का ध्यान रखते हैं, एवं आ जाता है विद्यार्थियों, ठीक है। विरुद्धता वाचक या विरोध दर्शक संयोजक भी होते हैं विद्यार्थियों, जैसे पर, परंतु, किंतु, लेकिन, मगर, वरन, बल्कि, केवल, तो भी, इतने पर भी, तब भी, जैसे आ जाते हैं विद्यार्थियों। अगर बात करें वह अंग्रेजी पढ़ सकता है पर बोल नहीं सकता, आपसे बहुत उम्मीद थी परंतु वह फलवती न हुई, तुम यहाँ मत आओ बल्कि तुरंत लौट जाओ, वह दान देने में नहीं वरन सकर्म सहायता करने में विश्वास करता है। तो विद्यार्थियों यहाँ पर वरन आ गया विद्यार्थियों, इसलिए संयुक्त वाक्य में है। इसके अलावा विकल्प सूचक भी आ जाते हैं इसमें, जैसे या, या तो, यह भी, नहीं, वह भी, वह, अथवा, क्यों, नहीं, न कि, किवा, चाहे, ये से आ जाते हैं। जैसे तुम प्रतियोगिता में भाग लो या उसे लेने दो, या आ गया। चाहे कहानी लिखो, चाहे कविता लिखो, चाहे शब्द आ गया विद्यार्थियों, ठीक है। वे शिक्षक थे किवा आतताई, आतताई का मतलब होता है हिंसक या अत्याचारी, तो आतताई की जगह पर आपको क्या मिल सकता है, अत्याचारी मिल सकता है। ये भी संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। परिणाम सूचक की कुछ पहचान होती है, जैसे अतः, अतः, ये सब संयुक्त वाक्य के उदाहरण है। अतः, अतएव, इसलिए, सो, इस कारण, जैसे इसके कई उदाहरण मिलेंगे। वह बीमार है इसलिए विद्यालय नहीं गया, वह बीमार है इसलिए विद्यालय नहीं गया, इसलिए आ गया। ये सत्य है अतएव मान्य है, ये सत्कार्य है अतः सम्मानीय है। राम पढ़ रहा है और श्याम खेल रहा है, राम पढ़ रहा है या सो रहा है। हिंदुओं का प्रार्थना स्थल मंदिर कहलाता है, परंतु ईसाइयों का प्रार्थना स्थल गिरजाघर कहलाता है, परंतु आ गया यहाँ पर। सीता पढ़ती है और गीता पढ़ाती है, तो ये भी आ जाएगा। वह आज अत्यंत व्यस्त है अतः स्कूल नहीं जाएगा, अतः आ गया। चुपचाप बैठो या यहाँ से चले जाओ, पहले प्रश्न लिखे अथवा उदाहरण लिखे। तो प्रिय बोलो परंतु असत्य नहीं। राम घर गया और पढ़ने बैठ गया। मैं घर जा आऊंगा क्योंकि आपके एक जरूरी, आपसे एक जरूरी काम है, परंतु शाम को आऊंगा। कब आऊंगा? शाम को आऊंगा विद्यार्थियों। तो यहाँ जो क्योंकि आया है, मैं घर आऊंगा क्योंकि आपसे एक जरूरी काम है, ये तो है मिश्र वाक्य, परंतु जो जुड़ गया यहाँ से शाम को आऊंगा, ये वाला जो परंतु है ये संयुक्त वाक्य। तो एक बड़ा वाक्य है तो उसमें कई सारे संयुक्त वाक्य हो सकते हैं, इसके अलावा मिश्र वाक्य हो सकते हैं, सरल वाक्य उसके अंतर्गत प्रयुक्त हो सकते हैं। इसके अलावा जैसे मूर्ख व्यक्ति में निर्णय लेने की क्षमता नहीं होती, इसलिए जब कोई अवसर उसके समक्ष आता है तब वह उसका उपयोग नहीं कर पाता। तो इसमें विद्यार्थी देखो, एक तो साधारण वाक्य प्रयुक्त हुआ है और एक मिश्र वाक्य इसके अंतर्गत प्रयुक्त हुआ है। तो ये बात तो मैंने आपको पहले ही बता दी कि जो ये वाक्य होते हैं इनके अंतर्गत सरल वाक्य आ सकता है, संयुक्त वाक्य आ सकता है, मिश्र वाक्य आ सकता है, अलग अलग भी आ सकते हैं, कुछ बड़े वाक्य है तो एक साथ भी प्रयुक्त हो सकते हैं।
बात करें हम तीसरा जो मिश्र वाक्य है उसके बारे में, यानी कि अगर देखें इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बोलते हैं। तो इसको मैं पहले तो सरल शब्दावलियों में आपको समझा कि किसी एक प्रधान उपवाक्य, जैसे कोई एक वाक्य है उसमें एक तो प्रधान उपवाक्य होता है और बाकी आश्रित उपवाक्य होते हैं, वो इस प्रकार से समुच्चय बोधक अवयव से जुड़े हुए रहते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं हम, संयुक्त सॉरी मिश्र वाक्य कहते हैं। क्या कहते हैं? मिश्र वाक्य कहते हैं। जैसे यहाँ क्या लिखा हुआ है इसको हम जान लेते हैं कि जिस वाक्य समूह में एक वाक्य तो प्रधान यानी कि स्वतंत्र वाक्य या मुख्य वाक्य हो और अन्य वाक्य आश्रित, आश्रित वाक्यों को आनुषंगिक वाक्य कहते हैं या अधीन वाक्य कहते हैं, उस वाक्य को हम क्या कहते हैं? मिश्र वाक्य कहते हैं। मिश्र वाक्य में कुछ भी नहीं है, दो उपवाक्य जुड़े रहते हैं, उन दो उपवाक्यों में से एक तो प्रधान होता है और एक आश्रित होता है। ऐसा होता है, आश्रित होता है। ये देखो यहाँ दूसरी परिभाषा दे रखी है कि जिस वाक्य में एक सरल वाक्य और इसके आश्रित एक या एक से अधिक उपवाक्य जुड़े होते हैं उसे क्या कहते हैं? मिश्र वाक्य कहते हैं। या फिर एक और परिभाषा दे रखी है कि जिन वाक्यों में एक प्रधान उपवाक्य होता है और उनके साथ एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य जुड़े रहते हैं उसको मिश्र वाक्य कहते हैं। मिश्र वाक्य अर्थ की दृष्टि से स्वतंत्र नहीं होते हैं। मिश्र वाक्य अर्थ की दृष्टि से स्वतंत्र नहीं होते हैं। कुछ नोट डाल के लिखा हुआ है, जहां दो उपवाक्य किसी वैदिकरण समुच्चय बोधक शब्द से जुड़े होते हैं। देखो मैंने बताया था आपको जब आ, हमने अव्यय पढ़ा था समुच्चय बोधक, समानाधिकरण और वैदिकरण। समानाधिकरण से जो जुड़ते हैं वो संयुक्त वाक्य, और जो वैदिकरण अव्यय से जुड़ते हैं उन्हें हम कहते हैं मिश्र वाक्य। क्या कहते हैं? मिश्र वाक्य। और ये वैदिकरण अव्यय कौन कौन से होंगे? जैसे कि, जो, जिसे, जिसने, जिन्होंने, जिनका, जिसको, यदि तो, जब, तब, जितना, उतना, जब, क्यों ही, यदि, यद्यपि, जहां, जिधर, जो, क्योंकि, यद्यपि, तथापि, यदि, जब, तब, इन तरह के जुड़े होते हैं विद्यार्थियों। तो प्रधान उपवाक्य तथा दूसरा आश्रित उपवाक्य होता है, उसी वाक्य को हम क्या कह देते हैं? संयुक्त सॉरी मिश्र वाक्य कह देते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ उदाहरण दे रखे हैं। प्रधानाध्यापक जी ने कहा कि विद्यालय में कल अवकाश है, की आ गया। कामायनी एक महाकाव्य है जो प्रसाद की रचना है। जब तुम आए तब मैं सो रहा था, तो जब तब आ गया। मैं देखता हूं कि तुम पढ़ाई नहीं करते हो। जब पिताजी आए थे तब मैं लिख रहा था। वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए जिए, वही मनुष्य है, ये तो क्या हो जाएगा विद्यार्थियों? प्रधान उपवाक्य हो जाएगा। और मनुष्य के लिए जिए ये हो जाएगा आश्रित उपवाक्य कहलाता है। ये वाला क्या कहलाता है? आश्रित उपवाक्य। अब देखो प्रधान उपवाक्य क्या होता है? जो उपवाक्य पूरे वाक्य से अलग लिखा जा सके, जिसका अर्थ किसी दूसरे उपवाक्य पर निर्भर नहीं करता हो, अतः स्वतः पूर्ण उपवाक्य को प्रधान उपवाक्य कहा जाता है। जो उपवाक्य प्रधान कर्ता या प्रधान क्रिया से बना होता है उसे प्रधान उपवाक्य कहते हैं। एक परिभाषा ये मिलती है। जैसे प्रधान अध्यापक जी ने कहा कि विद्यालय में कल अवकाश है, तो यहाँ कहा तक क्या हो जाएगा, ये प्रधान उपवाक्य है, बाकी जो भी बच गया किसमें चला जाएगा, आश्रित उपवाक्य में चला जाएगा। कामायनी एक महाकाव्य है, ये भी प्रधान उपवाक्य है। जब तुम आए तब मैं सो रहा था, तो मैं सो रहा था, इसमें उपवाक्य ये वाला, तो ऐसा जरूर नहीं पहले जो आए वही प्रधान उपवाक्य होते, बाद वाला भी उपवाक्य हो सकता है। मिश्र वाक्य में आश्रित उपवाक्य होते हैं, इनको हम तीन भागों में बांट सकते हैं, संज्ञा आश्रित उपवाक्य, विशेषण आश्रित उपवाक्य और क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य। तीन भागों में इसको बांट देते हैं। इसमें से सबसे पहला हम देखते हैं संज्ञा आश्रित उपवाक्य, यानी कि नाउन वाले जो होते हैं विद्यार्थियों वो कैसे होते हैं। जिस उपवाक्य का प्रयोग प्रधान उपवाक्य की संज्ञा के स्थान पर होता है, इस पर संज्ञा के स्थान पर होता है, उसे संज्ञा आश्रित उपवाक्य कहते हैं। वे उपवाक्य जो किससे प्रारंभ होते हैं, इसकी पहचान क्या है, संज्ञा आश्रित की, इसकी पहचान ये किससे शुरुआत होते हैं, इसे संज्ञा आश्रित उपवाक्य कहते हैं। जब कोई उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की किसी संज्ञा या संज्ञा पदबंध के स्थान पर प्रयुक्त होता है जो कर्म अथवा पूरक का <clears throat> कर्म का, का काम कर देता है विद्यार्थी, जब प्रधान उपवाक्य को वाक्य में पहले प्रयुक्त किया जाता है तो संज्ञा उपवाक्य प्राय की योजक से आरंभ होता है, अन्यथा प्रधान उपवाक्य के पहले अल्प विराम प्रयुक्त होगा। उसने तुम्हारे घर चोरी की, ये पूर्णतः असत्य है। यह पूर्णतः सत्य है कि उसने तुम्हारे घर चोरी की है, उसे संज्ञा उपवाक्य कहते हैं विद्यार्थियों। ठीक है, इसके उदाहरण जैसे अध्यापक ने कहा कि शोर नहीं करें, माता पिता की इच्छा है कि पुत्र डॉक्टर बने, गांधी जी ने कहा कि सदा सत्य बोलो, ये सब मिश्र वाक्य के उदाहरण है। इनसे पूछिए कि कौन है, वह जानना चाहता है कि राकेश परिश्रमी लड़का है, मैं नहीं जानता कि तुम वहां गए। उसने कहा कि वह खेलने जा सकता है, वह शाश्वत सत्य है कि सूर्य पूरब दिशा में निकलता है। राम ने कहा कि मैं जोधपुर जाऊंगा, राधा ने कहा कि उसका भाई नटखट है, महेश ने कहा कि वह डॉक्टर बनेगा। तो जिनकी शुरुआत किससे हो रही विद्यार्थियों, वो संज्ञा आश्रित उपवाक्य हो जाएंगे। दूसरा होता है विशेषण आश्रित उपवाक्य, एडजेक्टिव वाले जो है वो कौन से होते हैं, जैसे प्रधान उपवाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले आश्रित उपवाक्य विशेषण आश्रित उपवाक्य कहलाते हैं। इनकी पहचान क्या होती है, जो, जिसे, जिसने, जिन्होंने, जिनका, यह शब्द आते हैं। जो आश्रित उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं, विशेषण आश्रित उपवाक्य कहते हैं। विशेषण आश्रित उपवाक्य का प्रारंभ किससे होता है, जो, जिसका, जिसकी, जिसके, जिसने आदि, इन सबसे होता है विद्यार्थियों। ठीक है, और जैसे इसके कुछ उदाहरण हैं, जो विद्वान होते हैं उनका सभी आदर करते हैं, गाय जिस तो उनका जो विद्वान होते हैं तो जो से शुरू हो रहा है, ठीक है। गाय जिसकी तुम पूजा करते थे आज मर गई, तो विद्यार्थियों क्या आ गया, जिसकी से हो गया। यह वही आदमी है जिसने कल चोरी की थी।
साकेत एक महाकाव्य है जो गुप्त जी की रचना है। मैंने कल एक व्यक्ति को देखा जो विकलांग था, वह अचार कहाँ है जो माँ ने बनाया था? ये वही विशाल वृक्ष है जिसके आम बेहद मीठे हैं। वह लड़का भाग गया जिसे कल पकड़ा था। तो ये सब इसके अंतर्गत आ जाते हैं। एक होते हैं विद्यार्थियों क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य, ठीक है, जो उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की विशेषता का बोध कराते हैं उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। इसकी पहचान क्या होती है? बहुत इंपॉर्टेंट पहचान है, तो ध्यान रख लेना, वैसे तो याद होने वाला नहीं है। यदि तो, जब तब, जितना उतना, जब, जो ही, यदि, यद्यपि, जहां, जिधर, ऐसे सब देखने को मिलेंगे। जैसे जो आश्रित उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की क्रिया की काल, स्थान, रीति, शर्त, कारण इत्यादि से संबंधित विशेषता बताता है उसे, अर्थात जिस आश्रित उपवाक्य का प्रयोग क्रिया विशेषण की भांति किया जाता है उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य कहते हैं। इनका प्रारंभ प्राय से होता है, यदि, क्योंकि, यद्यपि, जब तक, यहाँ, जैसे, इनसे इनका प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के तौर पे, जब तुम आए तब मैं सो रहा था, तो इस वाक्य में जब तब आ गया विद्यार्थी। यदि मेहनत करते तो अवश्य सफल होते। जिधर देखो उधर भ्रष्टाचार है, जिधर उधर आ गया। राघव परिश्रम करता तो अवश्य सफल हो जाता। जब वर्षा हो रही थी तब हम पुस्तक लिख रहे थे विद्यार्थियों, यहाँ वर्षा आ कर लेना, वर्षा हो रही थी तब हम पुस्तक लिख रहे थे, जब तब आ गया इसमें, ठीक है। क्रिया विशेषण के भी विद्यार्थियों उपभेद होते हैं। क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य हैं, इसके भी उपभेद होते हैं। और इसके उपभेद कौन कौन से होते हैं? एक तो काल सूचक होता है, कौन सा होता है? काल सूचक। एक स्थान सूचक होता है, एक परिमाण वाचक होता है, और एक रीतिवाचक होता है, और एक कौन सा होता है? हेतुवाचक होता है। ये पांच उपभेद है, इसके भी हम देख लेते हैं। वो पांच कौन कौन से हैं? सबसे पहले काल सूचक, जब तक मैं नहीं लौटूं तब तक तुम यहीं रहना। यहाँ पे जब तब आया है ये काल को इंगित कर रहा है। जब मैं स्कूल पहुंचा तब घंटी बजी, ये सब काल को इंगित कर रहा है ना। अगर बात करें स्थानवाचक, जहां अभी रेगिस्तान है वहां पहले समुद्र हुआ करता था, तो जहां वहां आ गया। जहां तुम पढ़ते हो, जहां तुम पढ़ते हो मैं भी वहीं पढ़ता हूं। इसके अलावा जैसे परिणा परिमाणवाचक आ गया, तुम जितनी मेहनत करोगी उतनी ही सफलता मिलेगी, जितना गुड़ डालोगे उतना ही मीठा होगा। ये परिमाण का बोध करा रहा है विद्यार्थियों, माप तोल से संबंधित विशेषता बता रहा है। रीतिवाचक, तुम्हें वैसा करना चाहिए जैसा वे कहते हैं, तो वैसा जैसा इसमें आ गया विद्यार्थियों रीतिवाचक में, ठीक है। एक होता है हेतु, हेतु का मतलब होता है कारण, हेतुवाचक मिल सकता है या कारणवाचक मिल सकता है। यदि क्योंकि, जिससे कि, चाहे, भले ही से प्रारंभ होते हैं। जैसे यदि अच्छी वर्षा होगी तो फसल भी अच्छी उत्पन्न होगी, इस प्रकार का आपको देखने को मिलता है विद्यार्थी। तो इस प्रकार ये जो रचना, ये संरचना के आधार पर वाक्य थे, तीन है विद्यार्थियों, कौन कौन से? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य।
ठीक है, सरल वाक्य की पहचान क्या है? सरल वाक्य की पहचान ये है कि वाक्य में एक उद्देश्य और एक ही विधेय आता है। संयुक्त वाक्य की पहचान क्या है कि समानाधिकरण अवयव से जुड़े रहते हैं। और मिश्र वाक्य की पहचान क्या है? मिश्र वाक्य विद्यार्थियों वेदीकरण अवयव से जुड़े रहते हैं। अब समानाधिकरण अवयव, वेदीकरण अवयव क्या है, या आप अवयव टॉपिक में पढ़ना, वहाँ विस्तारित रूप से मैंने पढ़ा रखा है, वहाँ आप अध्ययन करना। अब बच जाता है एक तो इनका जो रूपांतरण है, जैसे सरल से संयुक्त, संयुक्त से मिश्र, इनके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही में अर्थ के आधार पे जो जो वाक्य होते हैं उनके जितने भी भेद है उनके ऊपर आप चर्चा करेंगे। Thank you मित्रों, आपने यहाँ तक वीडियो बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट क्लास में और चर्चा करते हैं वाक्य विचार के ऊपर। वाक्य विचार अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है।